हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Dear Learner's में। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे Sst के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, यानी सोशल स्टडीज़ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम पढ़ेंगे जो कि पेपर टू CTET exam में पूछे जा चुके क्वेश्चन हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो देखिए, पहला ही क्वेश्चन जो यहाँ पर दिया गया है वो हमें टेबल फॉर्म में दिया गया है और यहाँ पर पूछा गया है कुछ जो साक्ष्य मिले उनका पूरा स्थल, यानी कहाँ पर वो जो साक्ष्य हैं वो मिले हैं, ये आपको बताना है। बेसिकली ये जो हमारी सिंधु घाटी सभ्यता है उससे जुड़े हुए स्थल हैं, जो पूरा स्थल वो दिए हुए हैं। तो देखिए, ज्वार, बाजरा, मवेशी, भेड़, बकरी और सुअर, इन सब से रिलेटेड जो चीज़ें मिली हैं वो किस पूरा स्थल में मिली हैं, तो देखिए ये मिली हैं आपकी हल्लूर आंध्र प्रदेश में। फिर है, वैसे ये सिंधु घाटी सभ्यता के जो क्षेत्र हैं वो नहीं है, बल्कि ये पूरा स्थल हैं आपके पूरा पाषाण काल के जो स्थल बाद में हमको मिले खोज में, उनके अनुसार यहाँ पर आपको बताना है। फिर है गेहूं और दलहन। देखिए जो गेहूं और दलहन है ये हमको प्राप्त हुआ गुफक्राल में, जो कि कश्मीर में स्थित है। फिर है यहाँ पर मिट्टी और खुरों के निशान कहाँ मिले, ये मिले महागढ़ा उत्तर प्रदेश में। और फिर चावल, जानवरों की हड्डियों, इनके टुकड़े कहाँ पर प्राप्त हुए, तो ये प्राप्त हुए कोल्डी हवा उत्तर प्रदेश में। तो इस प्रकार से आपको इसका मिलान करना था और सही आंसर है यहाँ पर फर्स्ट नंबर ए का थर्ड, बी का फर्स्ट, सी का सेकंड और डी का फोर्थ। अगला क्वेश्चन है अब सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड। निम्नलिखित में से किस सिंधु घाटी सभ्यता स्थल पर वयस्क लोगों को प्रायः गड्ढे में सीधे लिटाकर दफनाया जाता था, उनका सिर उत्तर की ओर होता था? तो आपसे पूछा गया है, देखिए यहाँ पर जो बाद में खोज हुई सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों से रिलेटेड, तो वहाँ पर कई अलग अलग चीज़ें हमको पता चली अलग अलग स्थानों से। तो उसी में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा स्थान है जहाँ पर हमको यानी ऐसा स्थल मिला जहाँ पर वयस्क लोगों को क्या किया जाता था, यहाँ पर लिटा कर दफनाया जाता था और उनका सिर उत्तर की तरफ होता था और जो पैर हैं वो दक्षिण की तरफ होते थे। तो देखिए ये जो स्थल हमें प्राप्त हुआ है ये कौन सा स्थल है, ये है इनाम गांव। तो इनाम गांव स्थल में ही हमको ये देखने को मिलता है कि जो वयस्क लोग थे उनको सीधा लिटाकर दफनाया जाता था और उनका शरीर उत्तर की ओर होता था। उसके अलावा लोथल एक बंदरगाह के रूप में जो कि गुजरात में स्थित है, एक बंदरगाह है सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड। और गुफक्राल और मेहरगढ़ ऊपर आपने पढ़ा ही इसके बारे में। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कथन और यहाँ पर कारण है, साम्राज्यों पर निम्नलिखित कारणों को पढ़िए। तो सम्राटों को अधिक संसाधनों की जरूरत थी क्योंकि उनका साम्राज्य बड़ा था और उसकी सुरक्षा के लिए एक बड़ी सेना चाहिए थी। तो ये बिल्कुल सही बात है हमारी। उस समय क्या है, जो सम्राट हुआ करते थे उनको अधिक संसाधनों की ज़रूरत थी क्योंकि अगर हम सम्राट की बात करें तो उसका साम्राज्य बहुत बड़ा हुआ करता था और सुरक्षा के लिए एक बड़ी सेना भी उसे चाहिए थी। तो ये सही बात है। फिर एक करों एवं शुल्कों को एकत्र करने के लिए अधिक संख्या में अधिकारी नियुक्त किए गए। तो बिल्कुल सही बात है, जो कर थे, जो शुल्क थे, उनको यहाँ पर इकट्ठा करना है जो राजस्व है उसको एकत्र करने के लिए अधिक संख्या में आपको अधिकारी भी नियुक्त करने होंगे, जो कि जो सम्राट थे उनके द्वारा किए गए। जैसा कि वित्त मंत्री हम देखते हैं अकबर के शासनकाल में टोडरमल को बनाया गया। इस प्रकार के कई सारे जो अधिकारी हैं वो यहाँ पर नियुक्त किए गए। तो ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्न में से कौन सा वास्तुकला से संबंधित कथन सही नहीं है, ये आपको बताना है, यानी गलत कथन का यहाँ पर हमको चयन करना है, गलत कथन को यहाँ पर ढूंढना है। तो फिर मेहराब के मध्य में डाट अधिरचना के भार को मेहराब की आधारशिला पर डाल देती थी, तो ये हमारा कथन सही है। फिर है निर्माण कार्य में चूना पत्थर सीमेंट का प्रयोग बढ़ गया था, तो ये भी हमारा कथन सही है। फिर है पित्रा दुरा दो ऊर्ध्वाधर खंभों के आर पार अनुप्रस्थ सैतीर रखने की एक तकनीक थी, तो ये देखिए हमारा जो कथन है वो गलत है, यानी यही हमारा क्या होगा, सही आंसर होगा, क्योंकि आपने पढ़ा होगा पित्रादुरा शैली जिसका यूज किया गया मुगल काल में और ताजमहल में भी आपको ये देखने को मिलती है। तो ये एक शैली है नक्काशी करने की, ये हम वास्तुकला की शैली मान सकते हैं। नक्काशी की जो की गई है वो पित्रादुरा शैली में की गई है ताजमहल में। तो ये कोई हम ये कह लें कि ये कोई ऊर्ध्वाधर खम्भों के आर पार अनुप्रस्थ सैतीर रखने की तकनीक नहीं है, बल्कि ये एक जो शिल्प है यानी पित्रादुरा एक प्रकार की शैली है। उसके बाद दरवाजों और खिड़कियों के ऊपर की अधिरचना का भार मेहराबों पर डाल दिया जाता था, तो ये भी कथन हमारा सही है, लेकिन हमको यहाँ पर गलत का चयन करना था। अगला क्वेश्चन है, चोल वंश के शासन के दौरान तंजाउर और उरैयूर में कौन से समुदाय के बुनकर मंदिर के झंडों के लिए कपड़े तैयार करते थे? तो देखिए जो मंदिर में झंडे लगते थे उनके लिए कपड़े तैयार आ, कौन से समुदाय के द्वारा किए जाते थे? चोल वंश के शासन की यहाँ पर बात की जा रही है और कई कई सारे जो चोलाज टेम्पल हैं वो आपको देखने को मिलेंगे साउथ इंडिया में। तो देखिए बात करें अगर हम किस समुदाय के बुनकर थे तो ये थे सलिया समुदाय के। तो सलिया समुदाय के जो बुनकर थे उन्हीं के द्वारा चोल वंश में चोल वंश के शासन के दौरान जो मंदिर के झंडे थे वो यहाँ पर तैयार किए जाते थे। अगला क्वेश्चन है, मध्ययुगीन समय में विविध प्रकार की सांस्कृतिक अभिव्यक्तियां थी जो पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में फली फूली, और इनसे आपको क्या करना है, इनका मिलान करना है। तो सबसे पहले है व्याकरण और काव्यशास्त्र। तो देखिए ये जो व्याकरण और काव्यशास्त्र है ये आपका रिलेटेड है लीला तिलकम से। फिर है कहानी सुनाना, कहानी सुनाना आपका रिलेटेड है कथक से। फिर है विशिष्ट शैली और इसका संबंध है घराने से। आपने सुना होगा पटियाला घराना, जयपुर घराना, ये सभी रिलेटेड थे। यहाँ से जो विशिष्ट शैली थी वो हमको देखने को मिली, हिंदुस्तानी संगीत देखने को मिला। फिर है लघु चित्र से अगर रिलेटेड बात आती है इसमें नाम आता है फिर रस मंजरी का। तो इस प्रकार से बात की जा रही है मध्य युगीन समय की यहाँ पर चर्चा की जा रही है, जब जो सांस्कृतिक बेसिकली जो वो नृत्य हो आपके या फिर कोई अन्य कला हो उससे रिलेटेड बात यहाँ पर कही गई है। तो हमारा जो ऑप्शन सही होगा वो होगा ए का सेकंड बी का थर्ड, सी का फोर्थ, डी का फर्स्ट। ये हमारा सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित जनजातियों के उनके क्षेत्रों और जहां वो मूल रूप से रहते थे के साथ में मिलान कीजिए। यानी एक तरफ आपको जनजाति दी गई है, ट्राइबल ग्रुप दिए गए हैं, और एक तरफ आपको उनके क्षेत्रों से, उनके रीजन से आपको यहाँ पर मिलान करना है और रिलेट करना है। सबसे पहले आ गए यहाँ पर खोखर। तो देखिए जो खोखर जनजाति थी ये कहाँ पर पाई जाती, यानी कहाँ इसका मूल स्थान था, तो ये था पंजाब। तो पंजाब में ही खोखर जनजाति है वो यहाँ पर हमको देखने को मिलती है। फिर लंगाह और अरघुन, तो जो लंगाह और अरघुन है ये मुल्तान और सिंध इनका मूल निवास है। फिर है यहाँ पर बलूची, तो जो बलूची हैं ये कहाँ पर, उत्तर पश्चिम में। देखिए इसी के नाम से हमको बलूचिस्तान जो देखने को मिलता है ये कहाँ स्थित है, पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर में स्थित है। तो बलूचिस्तान यहाँ पर उत्तर पश्चिम एरिया में ही पड़ता है। फिर है गड्डी, और गड्डी आपकी पश्चिमी हिमालय में पाई जाने वाली एक जनजाति है, गड्डी जनजाति, जिसे गद्दी भी आपको कई जगह लिखा हुआ मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो फोर्थ का होगा वो क्या होगा, सेकंड। तो ए का थर्ड, बी का फर्स्ट और सी का फोर और डी का सेकंड। तो ये हमारा सही ऑप्शन यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन है, नील के काश्तकारों की समस्याओं और नील विद्रोह पर कथन ए और कारण आर को पढ़िए। तो देखिए कथन है, अठारह सौ उनसठ के बंगाल के रैयतों ने नील की खेती से इनकार कर दिया और विद्रोह में खड़े हो गए। तो देखिए बिल्कुल सही बात है, और हमने देखा भी है इतिहास में, हमने पढ़ा भी है कि महात्मा गांधी ने फिर क्या किया, यहाँ पर जो गुजरात में जो भी किसान थे उनके लिए वो यहाँ पर खड़े हुए, जो महात्मा गांधी थे, और आंदोलन भी उन्होंने किया। लेकिन यहाँ पर बात की जा रही है बंगाल की, तो अठारह सौ उनसठ में फिर बंगाल के जो रैयत थे, क्योंकि अंग्रेज क्या थे, वो नील की खेती ज़बरदस्ती यहाँ पर किसानों से कराया करते थे, क्योंकि उससे उनको रॉ मटेरियल मिल जाता था और इसीलिए वो यहाँ पर यहाँ पर ज़बरदस्ती करते थे। और फिर यहाँ पर क्या किया, अठारह सौ उनसठ में जो बंगाल के रैयत थे उन्होंने नील की खेती करने से इनकार कर दिया और वो विद्रोह में खड़े हो गए। फिर एक कारण, वे जमींदारों द्वारा अपने ऊपर किए जा रहे दमन से थक गए थे। तो बिल्कुल सही बात है, जमींदारों के द्वारा उनके ऊपर कई सारे जमींदारी प्रथा पहले चलती थी, तो यहाँ पर जो जमींदार थे वो बहुत ही ज़्यादा दमन करते थे इन छोटे किसानों का, या जो काश्तकार थे जो नील की खेती करते थे उनके, इसलिए उस दमन से वो थक गए थे। तो यहाँ पर देखिए कथन तो दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की व्याख्या यहाँ पर नहीं करता, यानी ये कोई कारण नहीं था, केवल केवल जमींदारों का जो उनके ऊपर किया जा रहा अत्याचार वही केवल कारण नहीं था, बल्कि और भी कई सारे कारण थे। तो ये इसलिए हम इसे सही व्याख्या ए की नहीं मानेंगे। फिर है अगला क्वेश्चन यहाँ पर, पंडिता रामाबाई उन्नीसवीं शताब्दी की एक प्रतिष्ठित संस्कृत विदुषी थी।
तो यहाँ पर बात की जा रही है पंडिता रामाबाई की, जो 19वीं शताब्दी की प्रतिष्ठित संस्कृत विदुषी थी। तो इनसे रिलेटेड तीन कथन है जो आपको यहाँ पर बताने हैं कौन उनसे संबंधित यहाँ पर सही है। तो हिंदू धर्म महिलाओं के प्रति प्रगतिशील रहा है, ये कथन यहाँ पर सही नहीं है। फिर है पूना में एक विधवा गृह की स्थापना की, बिल्कुल सही बात है, पंडिता रामाबाई ने यहाँ पर एक विधवा गृह की स्थापना की थी पूना में। फिर है यहाँ पर एक किताब पुस्तक लिखी स्त्री पुरुष तुलना। तो देखिए ये किताब जो पंडिता रामाबाई ने नहीं लिखी बल्कि ताराबाई शिंदे के द्वारा लिखी गई किताब है स्त्री पुरुष तुलना। तो यहाँ पर जो आंसर हमारा सही होगा वो होगा केवल बी, यानी पंडित रमाबाई के बारे में सिर्फ और सिर्फ कथन बी यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से काश्तकार का चाबुक, ये एक क्या है, बुक है, और ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा ज्योतिराव फूले। तो ज्योतिराव फूले के द्वारा ही बुक लिखी गई काश्तकार का चाबुक, तो ये बुक आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर वर्ण क्रम पर निम्नलिखित कथन ए और बी को पढ़िए। तो देखिए उत्तर वैदिक काल में ब्राह्मणों ने लोगों को चार वर्गों में विभाजित किया जिन्हें वर्ण कहते थे, और यह विभाजन पदानुक्रम और निचले वर्णों के विरुद्ध भेदभाव पर आधारित था। तो बिल्कुल सही बात है, आपने देखा उत्तर वैदिक काल में जो लोगों यानी सभी लोगों को चार वर्गों में बांटा गया, जिनमें यहाँ पर ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, तो इन्हें वर्ण कहते थे और इन चार वर्णों में यहाँ पर बांटा गया और ब्राह्मणों को सर्वश्रेष्ठ माना गया। और जो यज्ञ आदि है, जो पूजा पाठ करने की जो अनुमति थी वो केवल और केवल ब्राह्मणों की थी। क्षत्रिय का काम था लोगों की रक्षा करना और वैश्य का काम था व्यापार करना और शूद्रों का काम था जो ऊपर वाले ग्रुप हैं उनकी क्या करना, सेवा करना। तो एक प्रकार से यहाँ पर निचले वर्णों के विरुद्ध भेदभाव पर ये बिल्कुल आधारित था जो वर्ण व्यवस्था थी, और जिसको आज की बराबर कर दिया गया है आरक्षण की सहायता से और भी इक्वलिटी से, संविधान से आज ये सब बराबर है। लेकिन बात करें अगर हम उत्तर वैदिक काल में तो इस प्रकार से विभाजन किया गया था, तो ये बात हमारी सही है। फिर है कई लोगों ने ब्राह्मणों द्वारा बनाई गई सवर्ण व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया, तो ये भी बात हमारी सही है क्योंकि कई सारे लोगों ने यहाँ पर विरोध किया इस प्रकार की व्यवस्था का, जो सवर्ण व्यवस्था बनाई गई थी तो इसको स्वीकार भी नहीं किया। और ये दोनों कथन आपस में एक दूसरे से रिलेटेड भी हैं, यानी ए और बी दोनों सही हैं और बी का कारण बी और यानी बी का कारण ए है, या जो भी इसमें कारण और आपस में रिलेटेड है। फिर है अगला क्वेश्चन राष्ट्रवादी आंदोलन से रिलेटेड। तो राष्ट्रवादी आंदोलन पर दिए गए कथन ए और आर पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए।
तो यहाँ पर देखिए बात करें अगर हम तो 1850 के बाद भारतीयों द्वारा कई राष्ट्र राष्ट्रवादी राजनीतिक संगठनों की स्थापना की गई। तो बिल्कुल सही बात है, कई सारे जो संगठन है राजनीतिक संगठन वो हमको देखने को मिलते हैं, उनकी स्थापना की गई समय समय पर। 1850 के बाद अठारह सौ सत्तावन में क्रांति हुई अठारह सौ सत्तावन की, फिर उसके बाद कई सारे जो राजनीतिक संगठन हैं उनकी यहाँ पर स्थापना की गई। उसके बाद 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में इस चेतना का उदय हुआ कि अंग्रेज भारत में संसाधनों और यहाँ के लोगों की ज़िंदगी पर कब्जा जमाए हुए हैं और जब तक यह नियंत्रण खत्म नहीं होता भारत यहाँ के लोगों भारतीयों का नहीं हो सकता। यानी भारत जो है वो भारतीयों का नहीं हो सकता जब तक इस प्रकार से लोगों की ज़िंदगी पर कब्जा जमाए रहेंगे कौन, अंग्रेज। तो बिल्कुल ये चेतना का उदय हुआ 19वीं शताब्दी में और तब जाकर हमको 1947 में अंग्रेज़ों से यहाँ पर आज़ादी मिली। तो दोनों ही कथन यहाँ पर सही हैं और आर ए की सही व्याख्या भी करता है, तो ये ऑप्शन हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित को काल क्रम में क्रमबद्ध करें, यानी चार घटनाएं हैं और कौन सी इसमें पहले हुई कौन सी बाद में हुई ये आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर रॉलेट एक्ट आता है जिसे रॉलेट कानून भी कहा जाता है, ये फर्स्ट नंबर पर आएगा 1919 में, और फिर 1919 में ही बाद में, लेकिन महीनों में इनके अंतर है, तो फिर यहाँ पर खिलाफत आंदोलन का नाम आता है और उसके बाद आता है कौन, साइमन कमीशन, और फिर जो दांडी मार्च है ये हमको 1930 में देखने को मिलता है, तो ये आएगा सबसे लास्ट में यानी फोर्थ नंबर में। तो हमारा जो सही क्रम होगा वो क्या होगा, वो होगा बी सी ए डी। तो बी सी ए डी हमारा सही क्रम होगा यहाँ पर, बी सी ए और डी यहाँ पर सही क्रम होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से आ, मुद्दों के लिए वयोवृद्ध गांधीवादी पोट्टी श्री रामुलु की मृत्यु हुई? तो ये गांधीवादी नेता थे पोट्टी श्री रामुलु और इनकी मृत्यु हुई किस मुद्दे के लिए? तो देखिए ये क्या कर रहे थे, ये तेलुगु भाषियों के लिए अलग राज्य की मांग कर रहे थे और आपने भी देखा इतिहास में कई बार ये मांग उठती रही है कि जो दक्षिण वाला क्षेत्र है, जो तेलुगु भाषी हैं, उनको एक अलग राज्य का दर्जा दर्जा दिया जाए। जिस प्रकार से भाषा के आधार पर सबसे पहले यहाँ पर आंध्र प्रदेश को अलग किया गया था, तो उसी प्रकार से यहाँ पर तेलुगु वासियों के लिए भी अलग राज्य की मांग कर रहे थे श्री रामुलु, और उन्हीं इसी आंदोलन के दौरान उनकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, सही विकल्प आपको चुनना है। बुध अपनी कक्षा में एक चक्कर पूरा करने में 88 दिन लगाता है क्योंकि यह सूर्य के सबसे समीप है। तो बिल्कुल सही बात है, सूर्य के सबसे नज़दीक जो ग्रह है वो है बुध ग्रह और इसको पूरा एक चक्कर लगाने में 88 दिन का समय लगता है। सही फैक्ट और डाटा है। उसके बाद सौर मंडल के सभी आठ ग्रह सूर्य के चारों ओर अपने निश्चित दीर्घ वृत्ताकार पथ पर चलते हैं, इसे कक्षा कहते हैं। तो ये भी बात हमारी सही है, आठ ग्रह हैं सौर मंडल में सूर्य के और सभी दीर्घवृत्ताकार पथ पर चक्कर लगाते हैं और इनको उनकी कक्षा कहते हैं, वो पृथ्वी हो या फिर अदर कोई प्लेनेट हो। फिर यहाँ पर ए और आर सही है और आर ए की सही व्याख्या भी करता है, क्योंकि दोनों दी गई बातें यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि ग्रीनविच में दोपहर के 12 बजे हैं तो 30 डिग्री पूर्व में क्या समय होगा? तो देखिए इससे रिलेटेड ऑलरेडी हमने एक डिटेल में वीडियो बनाया था, आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं, इसी चैनल पर अवेलेबल है। अभी तीन से चार दिन पहले ही वो वीडियो हमने बनाया था जिसमें हमने अक्षांश रेखाएं, अक्षांश रेखाएं, उसके अलावा जो भी कटिबंध होते हैं, ट्रॉपिकल रीजन, सब ट्रॉपिकल रीजन या जो भी पोलर रीजन है, उन सबसे रिलेटेड या फिर अक्षांश रेखाएं हों और या हमारी जो जिस प्रकार से अगर हम बात करें तो उनसे रिलेटेड वो जो क्लास है वो आपको वहाँ पर मिल जाएगी, जिससे आप वहाँ पर अच्छी तरीके से इन चीज़ों को ज्ञात कर सकते हैं। वैसे अक्षांश रेखाओं का ये एक वीडियो था और देखिए ये वैसे तो समय से रिलेटेड नहीं है, लेकिन आप देख सकते हैं क्योंकि आगे जो हमारे क्वेश्चन है वो यहाँ पर उन रीजन से रिलेटेड है, कटिबंध से रिलेटेड है और जो समय का कॉन्सेप्ट आता है वो आपको देशांतर रेखाओं में देखने को मिलेगा और इसका भी अलग से वीडियो जल्द ही आपको चैनल पर अवेलेबल होगा, क्योंकि जो समय का संबंध है वो देशांतर रेखाओं से है, क्योंकि जो जीएमटी लाइन है यानी जो हमारी प्राइम मेरिडियन जो रेखा है उसी के द्वारा ही समय तय किया जाता है। तो यहाँ पर ग्रीनविच में दोपहर के बारह बजे हैं, तो जीएमटी में बारह बजे जो कि लंदन से होकर गुजरती है ग्रीनविच मीन टाइम, इसका फुल फॉर्म होता है। और तीस डिग्री पूर्व तो एक डिग्री बराबर कितना होता है, एक डिग्री बराबर चार मिनट होता है। और जब आप जाएंगे पूर्व में तो यहाँ पर समय प्लस होगा और जब आप जाएंगे पश्चिम में तो समय हमारा क्या होगा, माइनस होगा। तो तीस का हम यहाँ पर गुणा करेंगे चार में और ये आ जाएगा एक सौ बीस मिनट। तो एक सौ बीस मिनट आपको प्लस करना है, यानी दो घंटा आपको प्लस करना है बारह बजे में, तो ये हो जाएगा दो बजे मध्याह्न। तो दो बजे मध्याह्न यहाँ पर सही आंसर होगा। इसी प्रकार से आपको अगर डिग्री दे दी जाए तो आप कहीं से भी ये जो समय है, कहीं का भी समय आप यहाँ पर ज्ञात कर सकते हैं। और ये कैसे ज्ञात किया जाता है डिटेल में आपको वीडियो जल्द ही इसी चैनल पर अवेलेबल होगा। देशांतर रेखाओं, प्राइम मेरिडियन क्या होती है, इंटरनेशनल डेट लाइन क्या है और भारतीय मानक समय रेखा क्या है, इन सभी से रिलेटेड आपको जल्द ही यहाँ पर अलग से वीडियो मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, और देखिए इसी क्वेश्चन की हम आपसे बात कर रहे थे और इसके लिए आपको जो यूजफुल होगा वो, वो वीडियो होगा जो हमने अक्षांश रेखाओं से रिलेटेड बनाया है और उसी में ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन के बारे में आपको बताया है। तो यहाँ पर देखिए बात की जा रही है पृथ्वी के ताप यानी पृथ्वी के जो ताप कटिबंध हैं उनको पहचानना है। तो यहाँ पर ये कौन सा कटिबंध होगा ये आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए अत्यधिक शीत क्षेत्र है, उसके बाद क्षितिज से ऊपर सूर्य उदय नहीं हो पाता, ये कंडीशंस दी गई हैं उसके हिसाब से आपको बताना है। उत्तरी ध्रुव वृत्त और उत्तरी ध्रुव के मध्य के क्षेत्र, दक्षिणी ध्रुव वृत्त और दक्षिणी ध्रुव के मध्य का ये क्षेत्र है। सूर्य की किरणें टेढ़ी पड़ती हैं और कम गर्मी देती हैं।
तो देखिए वैसे शॉर्ट में हम यहाँ पर आपको बता देते हैं, वैसे उस वीडियो में आप डिटेल में देख सकते हैं। ये हमारी भूमध्य रेखा जो कि यहाँ पर ये है कर्क रेखा और ये है मकर रेखा। तो इसके जो बीच का रीजन होता है ये हमारा ट्रॉपिकल रीजन होता है और फिर आता है शीतोष्ण, फिर आता है बीच में शीतोष्ण कटिबंध और ऊपर वाला जो क्षेत्र होता है और ये नीचे वाला जो क्षेत्र, इसे हम कहते हैं क्या, शीत कटिबंध। और वहीं की यहाँ पर बात की जा रही है, शीत कटिबंध यहाँ पर सही आंसर होगा क्योंकि यहाँ पर हमेशा सूर्य की किरणें टेढ़ी पड़ती हैं और अत्यधिक शीत क्षेत्र होता है। उसके अलावा ये क्षितिज से ऊपर यहाँ पर सूर्य उदय नहीं हो पाता। ये सारी कंडीशन फॉलो करती हैं शीत कटिबंध के क्षेत्र में। उसके अलावा उष्ण कटिबंध क्या होता है, कटिबंध क्या होते हैं, गर्म कटिबंध क्या होता है, इन सभी के बारे में आप डिटेल में उस वीडियो में देख सकते हैं। और देखिए एक बार फिर से इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आया है, अक्षांशों से रिलेटेड और विषुवत वृत्त से रिलेटेड। तो यहाँ पर देखिए अगर हम बात करें तो मकर रेखा जो हमारी होती है वो क्या होती है, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में जो रेखा होती है उसे हम मकर रेखा कहते हैं। और विषुवत रेखा हमारी जीरो डिग्री लाइन है। उसके अलावा जो उत्तरी ध्रुव होगा वो 90 डिग्री उत्तर में होगा और उत्तरी ध्रुव वृत्त छाछठ सही एक बटे दो डिग्री में होगा। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा हमारा वो होगा ए का थर्ड, बी का फर्स्ट, सी का फोर और डी का सेकंड। तो इस प्रकार से हम इसका भी विभाजन करते हैं। ये हमारी इक्वेटर जीरो डिग्री में और साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में हमारी कर्क रेखा होती है और साढ़े तेईस डिग्री साउथ में मकर रेखा होती है। और फिर यहाँ साढ़े छाछठ डिग्री जो हम बांटते हैं वो हमारे वृत्त होते हैं। उसके बाद जो नॉर्थ पोल, ये आपको मिलेगा सीधा 90 डिग्री नॉर्थ में उत्तरी ध्रुव और 90 डिग्री साउथ में दक्षिणी ध्रुव। तो ये आपको देखने को मिलेंगे। फिर है अगला क्वेश्चन यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण की सही व्याख्या करता है? तो आपको बताना है कौन सा कथन है जो पर्यावरण की सही व्याख्या करता है। तो किसी सजीव के चारों ओर का स्थान, वस्तुएं और प्रकृति, बिल्कुल सही बात है, पर्यावरण की व्याख्या करेंगे। फिर है यहाँ पर पृथ्वी पर केवल मानवीय क्रियाकलाप, तो ये कथन हमारा गलत है क्योंकि पृथ्वी पर केवल अगर मानवीय क्रियाकलाप हो रहा है तो भी पर्यावरण कैसा हुआ, वहाँ पर जीव जंतु भी तो शामिल होंगे। फिर है पृथ्वी पर जैविक और अजैविक दोनों परिस्थितियाँ, बिल्कुल सही बात है। फिर है मानवकृत और प्राकृतिक सभी दृश्य घटनाएं, ये भी हमारा सही है, यानी सही आंसर होगा ए, सी और डी। तो ये हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जीएस से रिलेटेड, सामाजिक विज्ञान से रिलेटेड। और अपनी तैयारी को और भी बूस्ट करने के लिए आप यूज कर सकते हैं चक्षु प्रकाशन की बुक का, जिसमें 3000 से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एनसीईआरटी पैटर्न और लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड क्वेश्चन दिए गए हैं। और आप इसी तरीके से चैनल से जुड़े रहें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में न्यू इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ, और तब तक के लिए धन्यवाद।